नित्य सिद्ध कृष्ण Prem साध्य कभु न श्रवणादि शुद्ध चिते करह उदय। अर्थात कई भी साधना से हम कृष्ण Prem प्राप्त नहीं कर सकते, परंतु केवल गुरु पदत्त मंत्र को जप करने से एवं गुरु मुख से निसृत वाणी को हृदय में धारण करने से हम ये दुर्लभ कृष्ण Prem को प्राप्त कर सकते हैं। गुरु मुख पद्म वाक्य चित्तते करिया ऐक्य। परंतु गुरु वाक्य के प्रति हमारे दृढ़ता नहीं हो रहा है, हमारा विश्वास नहीं हो रहा है, हमारा श्रद्धा उत्पन्न नहीं हो रही है, क्योंकि हम प्रत्येक मुहूर्त में पल पल कोई ना कोई समस्या से सम्मुखीन रहते हैं। जो समस्या है हमारा चित्त को चंचल कर देता है। और वही सारे समस्या का समाधान के लिए हम कभी-कभी पिता माता का आश्रय लेते हैं तो कभी-कभी भाई बहन का आश्रय लेते हैं, कभी-कभी हमारे गुरु का आश्रय लेते हैं तो कभी मित्र का। परंतु कृष्ण Prem प्राप्ति के लिए चित्त स्थिर होना आवश्यक है और चित्त स्थिर होने से ही हम गुरु वाक्य को धारण कर सकते हैं। तो इसलिए और एक व्यक्ति का आवश्यकता है, उसको कहते हैं शिक्षा गुरु। दीक्षा गुरु एक है, परंतु शिक्षा गुरु अनेक है और दीक्षा गुरु भी शिक्षा गुरु हो सकते हैं। हमारे पिता माता भी हमारे शिक्षा गुरु हो सकते हैं।
हमारे मित्र भी शिक्षा गुरु हो सकते हैं। अवधूत महाराज का 24 गुरु थे, परंतु अनेक शिक्षा गुरु से हमको एक शिक्षा गुरु को चयन करना पड़ेगा, जिनके पास हम हमारा समस्त समस्या का निर्द्वंद में व्यक्त कर सकते हैं। बिना संशय से हम उनके पास हमारा संशय को उपस्थापन कर सकते हैं, हमारा समस्या को उपस्थापन कर सकते हैं। और वो शिक्षा गुरु शास्त्रीय सिद्धांत के अनुसार हमारे समस्या को समाधान करेंगे। पिता, माता, भ्राता, भगिनी, मित्र, गुरु आदि रूप में हमको पथ प्रदर्शन करेंगे और पल पल पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण के नाम माधुरी, रूप माधुरी, लीला माधुरी एवं वेणु माधुरी के विषय में श्रवण कराएँगे। शृणोतम स्वकथा कृष्ण पुण्य श्रवण कीर्तन हृदय अंतस्थ ही अभद्राणी विधिनुति सुहित स्वता। जब वो हमारे पिता माता बन करके, हमारे भाई बहन बन करके, हमारे मित्र बन करके हमको कृष्ण का दिव्य लीला का, दिव्य नाम का, दिव्य रूप माधुरी का वर्णन करेंगे, ये सुनते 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 हमारे हृदय में जो सारे समस्या हमारे चित्तवृत्ति को चंचल करता था, वो सारे समस्या दूर हो जाएगा केवल कृष्ण कथा श्रवण करने से। तब हम गुरु प्रदत्त मंत्र को जप करेंगे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ये जप करने से ये मंत्र का जो दिव्य गुंजन, दिव्य तरंग हृदय के अंदर प्रवेश करेगा, तब भिद्यन्ते हृदय ग्रंथि छिद्यन्ते सर्व संशया क्षयन्ते च अस्य कर्माणि दृष्टा एव आत्मनीश्वर। तब ये दिव्य मंत्र का ध्वनि हृदय ग्रंथि में प्रवेश करके हमारे सारे संशय को नष्ट करेगा और सारे जो पाप कर्म और पुण्य कर्म दोनों को छेदन करेगा। तब हमारे कृष्ण Prem का बीज अंकुरोद्गम होगा और प्रत्यह ये नाम जप से और कृष्ण लीला श्रवण से हमारे ये Prem का बीज अंकुरोद्गम होकर के धीरे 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 बढ़ता रहेगा। बढ़ते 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 ये ब्रह्मांड को भेद करके, वैकुंठ भेद करके, विराजा नदी पार करके गोलक वृंदावन में प्रवेश करेगा।
और वहाँ पर दिव्य सिंहासन के ऊपर अष्टदल कमल पर विराजित श्री श्री राधा कृष्ण के श्री चरण कमल पर अर्पित हो जाएगा। तब हमारे कृष्ण Prem का पूर्णता प्राप्ति होगा। हरे कृष्णा।